नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि torkast fx tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, torkast fx tablet को कैसे लेना चाहिए और torkast fx tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि torkast fx tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। torkast fx tablet का उपयोग अस्थमा होने पर, सामान्य जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए torkast fx tablet का उपयोग किया जाता है। एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए torkast fx tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर, त्वचा पर एलर्जी होने पर, त्वचा पर रैशेस और त्वचा पर खुजली होने पर भी डॉक्टर torkast fx tablet को लेने की सलाह दे सकता है। torkast fx एक ब्रांड नेम है। torkast fx tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। torkast fx tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन फेक्सोफेनाडीन 120 mg और मॉन्टेलुकास्ट 10 mg होता है। फेक्सोफेनाडीन एंटीहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है जिसका उपयोग सामान्य जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है और मॉन्टेलुकास्ट अस्थमा की वजह से होने वाले लक्षणों जैसे सांस फूलना, सांस लेने में दिक्कत होना और सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना आदि लक्षणों को नियंत्रण करने व रोकने में मदद करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में torkast fx tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में torkast fx tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, गले में खराश होना और उल्टी आने का मन होना आदि side effects torkast fx tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि torkast fx tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। torkast fx tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर डॉक्टर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को torkast fx tablet को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि torkast fx tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। torkast fx tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और torkast fx tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि torkast fx tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद आ सकती है। अस्थमा अटैक होने पर torkast fx tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। जब अस्थमा के लक्षण बढ़ने लगते हैं तो इस स्थिति को अस्थमा अटैक कहा जाता है। अस्थमा अटैक होने पर फेफड़ों के वायुमार्ग और मांसपेशियां सिकुड़ने लगती है, जिसकी वजह से व्यक्ति को सांस लेने में काफी परेशानी होती है। अगर किसी व्यक्ति को torkast fx tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे फेक्सोफेनाडीन या मॉन्टेलुकास्ट आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को torkast fx tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि torkast fx tablet pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए केवल ज्यादा जरूरत पड़ने पर ही डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को torkast fx tablet को लेने की सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका torkast fx tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।